नमस्क्राइब दूश्तों क्या हम कुत्ते को रोटी खिला सकते हैं؟ या क्या हम कुत्ते को पाड ले जी बिस्किट खिला सकते हैं؟ तो आईए आज जानते हैं अगर रोटी खिलाना, अगर आप इसमें दो अप एलू है अगर आप किसी आवारा कुत्ते को या स्ट्रीट डॉग को रोटी खिला रहे हैं तो उसे बिलकुल मन न रोके क्योंकि वो एक फुर्णी का काम है जिसको कुछ खाना नहीं मिल रहा है उसको आप खिला रहे हैं तो उसको कुछ भी खाना मिल रहा है उसके लिए तो बरदान है और वो जो street dog है वो काफी सालों से human food खाते खाते अपने आपको उस परिस्थिती में उसका पाचन तंद्र उसी तरह का ढ़ल गया है तो इसलिए उन लोगों के लिए रोटी खिलाना या पारलेजी खिलाना बिल के लिए ये बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है और इसके तो काफी सारे अजकल बहुत तरह के पहलू देखने को मिल रहे हैं काफी सारे astrologers ने बताया है कि अगर कुटे को रोटी या खाना खिलाई जाए तो उनका संकट दूर होता है अब पता नहीं कितना सच है लेकिन काफी अब आते हैं ब्रीड डॉग के बारे जो डॉग्स हम लोगों के घर पे रहते हैं घर पे यादे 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 ब्रीड नहीं होता है अब आते हैं ब्रीड डॉग के बारे जो डॉग्स हम लोगों के घर पे रहते हैं घर पे या तो ब्रीड डॉग्स है ज्यादा तर या नहीं तो वो मिक्स डॉग हैं मिक्स ब्रीड के डॉग है तो इन डॉग को इनकी पाचनतंत्र जो ब्रीड डॉग है वो तो काफी सारे भी देश से हैं, जैसे जर्मन सेपर्ड है, लेबरेटर है, या माल्टीज है, या पग है, ये सब बाहर से आते हैं, तो इन सब डॉक्स की पाचन तंत्र ये रोटी खाने के लिए कुप्यूकत नहीं है, तो इन लोगों को कोई भी खाना दिया जाए, वो ग्रेंड फ्री होना ज़रूरी है, हम भारती लोग तो हलांकि human food खिलाने में बिजवा सकते हैं, जो बहुत हद तक गलत है, क्योंकि उन्हें वो जावे fox के बंसच है, और वो जो की विदेश से आए हैं, विदेशी नसल के हैं, तो उनका पाचन तंत्र मीट बेस रहा है हमेशा से, तो उन्हें अगर मीट बेस दिया जाए, ग्रेन फ्री डायग दिया जाए, तो यही उनके लिए अच्छा है और लाब दायग भी है, तो जैसा कि आप अगर जानते भी होंगे, काफी सारे जो पेट फूड हैं, कमर्सियल पेट फूड हैं, उनके पैकेट्स में लिखा रहत हैं, क्योंकि उन्हें कोई ग्रेन नहीं रहता है, कमपनी क्लेम करती है कि कोई ग्रेन नहीं है, पूरा मीट बेस्ट है और पूरा प्रोटीन है उसमें, तो ब्रीड वाले जो है नसल वाले डॉग हैं, उनको रोटी खिलाना या पारलेजी खिलाना या मैरी बिस्कुट खिल तो नमक चिनी उनके लिए हानी का रख है, हाँ एक या दो अगर देना चाहें, दो तेज सकते हैं, वो भी अदा कदा, हमेशा नहीं, अब तो डॉक्स के लिए भी काफी सारे डॉक बिसकित भी आ गए हैं, रिबन हिमालिया का एक बिसकित है, फिर डूज का है, कॉम्बो बिस बिसकित दे सकते हैं, जो सब की नहीं, जो डॉक्स के लिए उप्युक्त हैं, उन में नमक चीनी नहीं होता है, तो इसलिए मैं कहूंगा कि ब्रीड वाले डॉक को रोटी या पारलेजी बिसकित या मैरी बिसकित इस तरह का बिसकित ना दे,